हाँ, ठीक।
चल रिकॉर्डिंग।
जीवन में संघर्ष जितना कठिन होगा, सफलता उतनी ही ऊंची और शानदार होगी। ये लाइनें प्रिया अपनी नोटबुक में लिख रही है और ये साबित उन्होंने कर दिया है कि गरीबी कभी सफलता के आगे आड़े नहीं आ सकती। हमारे साथ प्रिया है और क्लास टेंथ में इन्होंने नौवां रैंक हासिल किया है और पूरे छत्तीसगढ़ का नाम रोशन किया है। उससे कहीं ज़्यादा काबिल तारीफ़ इनके परिवार की करना चाहेंगे, क्योंकि इनके पिता एक रिक्शा चालक हैं। एक छोटे से कमरे में रहकर प्रिया ने इस बड़े मुकाम को हासिल किया है। प्रिया हमारे साथ सीधे तौर पर जुड़ रही है। प्रिया, सबसे पहले तो आपको News18 की तरफ से ढेर सारी शुभकामनाएं।
Thank you sir, आपकी पूरी टीम को thank you.
प्रिया, बताइए कि किस तरीके से संघर्ष रहा है इस कामयाबी को हासिल करने के लिए आप
सर मतलब प्रॉब्लम्स तो होती थी, स्ट्रगल भी था और मतलब ऐसा सफलता का क्या नाम दूँ जिसमें स्ट्रगल ना हो, तो स्ट्रगल होता था बट सब हेल्प करते थे, सब साथ देते थे। तो मैं बोलूँगी टैलेंट टैलेंट कुछ नहीं होता, अगर वक्त पे कोई इंसान साथ देता है तो सब हो जाता है।
आपके वक्त में कौन-कौन साथ दिया?
मेरे पूरे टीचर्स, पूरी टीचर्स की टीम और मेरे पूरे पेरेंट्स, मतलब पूरे हर कोई मेरे फैमिली में हर कोई मेरा सपोर्टिव करता था, सब सपोर्ट करते थे।
जी, कितने घंटे पढ़ाई करना होता है टॉपर बनने के लिए?
ज़्यादा नहीं, चार घंटे भी अगर आप डेली पढ़ रहे हो डेली तो कर सकते हैं सब।
जी, आप कैसे तैयारी कर रही थी?
चार घंटे। मैं मेरा वही चार पाँच घंटे का रहता था, बहुत ज़्यादा मतलब नहीं दिन भर पढ़ पाती थी, स्कूल कोचिंग सब रहता था इसलिए। बाकी एकदम जी जान भी तो उतना नहीं करना पड़ता, डेली करो तो हो जाता है।
कैसा रूटीन रहता था आपका?
मैं सुबह सुबह उठते उठते ही एक आध दो घंटा पढ़ती थी, बेसिकली तीन घंटे ज़्यादातर पढ़ती थी और उसके बाद फिर कोचिंग चले जाती थी। कोचिंग से आने के बाद स्कूल, स्कूल से फिर घर, घर से आने के बाद थोड़ा सा ऐसे आराम वगैरह करती, रिफ्रेश होती थी, फिर से फिर से फिर पढ़ाई करती थी और रात को यही दस बजे तक, दस साढ़े दस बजे तक फिर सो जाती थी।
एक लोग कहते हैं कि सरकारी स्कूल का बच्चा टॉपर नहीं बन सकता।
ये तो गलत साबित हो गया मैंने किया। और ऐसा नहीं होता, मेरे मतलब सारी सरकारी स्कूल में ही पढ़ती आई हूँ, पूरा मेरा फर्स्ट क्लास से अपना टेंथ स्टैंडर्ड तक आ गई, पूरा गवर्नमेंट स्कूल में पढ़ती आई हूँ और मेरा हमेशा अच्छे ही आते, मेरे को तो अच्छे अच्छे टीचर्स ही मिले। अच्छा होता था पढ़ाई।
ये हंस ये हंसमुख प्रिया, प्रिया के जहन में क्या है, क्या करना चाहती है प्रिया?
मैं भी तो इंजीनियरिंग के फील्ड में जा रही हूँ, तो जेई प्रिपरेशन के साइड, आईआईटी के साइड, और वो स्टार्ट भी कर चुकी हूँ।
गरीबी बहुत करीब से देख रही हैं आप, पिताजी सुबह से निकलते हैं, क्या रूटीन होता है उनका?
पापा सुबह जाते हैं सात बजे, मेरे छोटे भाई उसको स्कूल छोड़ते हुए जाते हैं, फिर वो ऑटो चलाने चले जाते हैं और फिर बारह साढ़े बारह बजे मेरे भाई को लेते हुए उधर से आते हैं, खाना वाना खा के फिर से थोड़ा सा आधा एक घंटा आराम करने के बाद फिर से चले जाते हैं, फिर शाम को सात साढ़े सात बजे फिर से घर।
प्रिया, उन बच्चों को क्या मैसेज देना चाहती हैं जो बच्चे कई बार कम अंक आते हैं या फेल हो जाते हैं तो कुछ गलत कदम उठा लेते हैं, उनको क्या मैसेज देना चाहेंगे आप?
उनको कोई भी गलत कदम तो बेसिकली पहले सबसे फर्स्ट बात कि उठाना ही नहीं चाहिए, क्योंकि मतलब वो तो सिर्फ परसेंटेज है, आगे जाके बहुत लोग मतलब फेल अभी हुआ है, आगे जाके फेलियर तो बहुत कुछ इंसानों को सिखाते हैं, कोई इंसान हारता तो है नहीं, सीखते हैं और जीतते हैं। तो आप अगर फेल हो गए हो तो सीखो कि आप में कमी कहाँ है और उसके बाद उसे इम्प्रूव करके आप अगला स्टेप चढ़ो, उसमें अपने आप को चोट पहुँचाने की ज़रूरत नहीं होती किसी को भी।
अपने आप को चोट पहुंचाने की ज़रूरत नहीं होती। ये प्यारी बच्ची क्लास टेंथ में नौवां रैंक हासिल किया है और इनके हौसले और उनके जज्बे को सलाम है। ये कहती है कि छोटी सी चीज़ को ले चीज़ को लेकर हार नहीं मानना चाहिए, मेहनत करते रहिए, सफलता आपके कदम ज़रूर चूमेगी। बिलासपुर से News18 के लिए उमेश मौर्य, बिलासपुर। प्रिया साहू के पिताजी इतवारी साहू इस वक्त मेरे साथ मौजूद है और वो उस ऑटो पर मौजूद है जिससे इनका पूरा परिवार चलता है और इसी आ, के पैसे से प्रिया और अपने पूरे परिवार का जो है पालन पोषण करते हैं। उनकी पढ़ाई लिखाई का पूरा खर्च ये यहीं से निकालते हैं। किस तरीके से संघर्ष है इतवारी जी आपका?
संघर्ष तो करना पड़े पड़ता ही है और गर्व है मुझे, हमारी लड़की अच्छी परसेंट लेकर आई है और मेहनत बहुत की है।
जी।
हाँ।
क्या स, कितना संघर्ष करते रहे हैं आप उनकी ज़रूरतों को, जैसे बिटिया की कोई ज़रूरत पूरी करनी होती थी तो?
नहीं, जो जो बोलती थी कुछ कमी है उसको गाइड है, कोचिंग है और जैसे साइकिल से जाना है साइकिल लिए, ऐसा टाइप का मतलब जो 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 वो मांग करती थी उसके लिए कहीं न कहीं लाकर हम ऑटो चलाकर उसका मांग को पूरी करते थे।
जी। क्या बन बनाना चाहते हैं बिटिया को, कैसा क्या बनना देखना चाहते हैं?
वो तो शुरू से ही इंजीनियरिंग का सपना देखी थी और हम लोग, मैं भी पढ़ा था गणित ही लेकर और आगे मैं नहीं पढ़ पाया, तो मेरा लगभग लगभग सपना को मेरी लड़की पूरा कर रही है, आज बहुत खुशी हो रही।
जी। जी। तो पिता के सपने को सच करना हर बच्चे का एक भरोसा रहता है कि वो अपने पिता के लक्ष्य को, अपने पिता के सपनों को पूरा करे और इसी सपनों को पूरा करने के लिए प्रिया जी जान से मेहनत कर रही है और यही वजह है कि उसकी मेहनत ने रंग भी दिखाया है। बिलासपुर से News18 के लिए उमेश मौर्य।